गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। बेटा आज हम आप लोगों का सिक्स यूनिट है ये स्टार्ट करवाने जा रहे हैं, जिसमें आप लोगों को अंडरस्टैंड करना है centre of mass क्या होता है, रिजिड बॉडीज़ क्या होती हैं और रोटेशनल मोशन में जितने भी कंसेप्ट्स हैं उसके बारे में हमने स्टडीज़ करनी है। तो आज हमारा जो पहला टॉपिक है वो है centre of mass. तो बेटा centre of mass किसी भी बॉडी का निकालना हो, मतलब पहले हम देखेंगे centre of mass होता क्या है। एक्चुअली क्या होता है, जैसे ये हम इस पेन को पकड़ लेते हैं, ठीक है, मार्कर को। इसमें देखो मुझे इसका centre of mass find करना है, तो ऑब्वियसली बहुत क्लियर है कि मैं अगर इसके साथ एक कोई धागा बांधता हूँ, उसको ऐसे रखूँगा तो ऑब्वियसली अगर मैं यहाँ पे रखता हूँ तो ये इस तरफ जाएगा, अगर यहाँ रखूँगा तो इस तरफ जाएगा, ठीक है, इस तरफ जाएगा, है ना। मास यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है, ठीक है। तो where whole mass of the body suppose to be concentrated, जहाँ पे टोटल मास जो है कंसंट्रेट कर जाए, ठीक है, दोनों तरफ से, तो उसको हम कहेंगे वो पॉइंट जो होगा वो centre of mass होगा। तो यही हमने डेफिनेशन में आप लोगों को बताया कि देखो centre of mass of a system of two bodies is a point. वो क्या होता है, is a point where whole mass of the body of system may be considered to be, may be considered to be acting for determining the effect of some external force. Clear है? कहने का मतलब ये है कि कहता है centre of mass जो होता है सिस्टम का, of system of two bodies, two particles. देखो कोई भी है पार्टिकल्स तो दो ही होंगे, क्योंकि अगर मैं इसी को कंसीडर कर लेता हूँ तो यहाँ पे और यहाँ पे पार्टिकल तो अलग अलग है, डिफरेंट है। तो यहीं पे हम क्या करेंगे, तो, अ, वेयर एक क्या है, is a particle, is a point जहाँ पर whole mass of the body, mass of the system may be consider. कहता है जहाँ पे सारा का सारा मास जो है उसको कंसीडर किया जाएगा, ठीक है, कंसीडर किया जाएगा to be acting for determining, to be acting for determining some external force, जहाँ पर हम महसूस कर पाएंगे कि यहाँ पे कोई एक, अ, एक्सटर्नल फोर्स एक्ट कर रही है, तो उसको हम क्या कहेंगे, centre of mass. जहाँ आप ये भी कह सकते हो where whole mass of the body suppose to be concentrated, that is also called your centre of mass. तो अब इसके बारे में देखो, centre of mass का कंसेप्ट अगर मैं डायग्रामेटिकली आप लोगों को बताऊं तो देखो, जैसे ये मैं लेटेड भी एक्स में एक्सिस मान लेता हूँ, इसको वाई एक्सिस मान लेता हूँ, ठीक है। तो बेटा ऑब्वियसली ये और ये, ये होगा क्या, ये centre of mass होगा, सॉरी पोजीशन वेक्टर्स होंगे, क्योंकि आप लोगों को पता है ये पोजीशन वेक्टर है, ये भी क्या है, पोजीशन वेक्टर है, ठीक है। तो ये एक पॉइंट यहाँ पे है, एक पॉइंट let it be यहाँ पे है, ठीक है। इन दोनों पॉइंट्स को मैं ज्वाइन करवाता हूँ। तो ऑब्वियसली अगर let it be ये यहाँ पे एम वन है और ये पॉइंट है एम टू, ठीक है, यहाँ पे मास एम वन है, यहाँ एम टू है, तो ओ से लेके यहाँ तक लेट it be कोई भी है पॉइंट, ये तो एम बना गया। यहाँ पे अगर मैं पॉइंट ए ले लूँ तो, तो ओ ए जो होगा वो पोजीशन वेक्टर, और पोजीशन वेक्टर क्या होता है बताया आप लोगों को, जो ओरिजिन से शुरू होता है। कहाँ से शुरू होता है? ओरिजिन से, origin to the point, origin से directed, always directed away from the origin, ठीक है। तो सेंटर इसका क्या है? ज़ीरो ज़ीरो, यही है ना ओरिजिन इसका, जहाँ से शुरुआत हुई है कार्टेशियन प्लेन की, तो ज़ीरो से बाहर की तरफ यहाँ तक ये आपका ओ ए, अगर लेट ओ ए ले ले तो क्या आएगा, O A is vector is equal to R one और O B vector is equal to R two. अब देखो बेटा यहाँ पे होगा इसका centre of mass, ये होगा आप लोगों का, this is called centre of mass, ठीक है। ये आ गया centre of mass, तो इसका पोजीशन वेक्टर मान लीजिए आर, ठीक है। तो इसका मैथमेटिकली रिप्रेजेंटेशन कैसे दोगे centre of mass की, तो मैथमेटिकली, मैथमेटिकली वी हैव जो आपका आर होगा, ठीक है, जो आपका आर होगा ये भी एक्चुअली पोजीशन वेक्टर ही है, तो वो किसके इक्वल होगा, याद रखना ये formula, M one R one plus M two R two, ठीक है, और ये आ जाएगा M one plus M two. तो ये आपने फॉर्मूला है, ये फॉर्मूला इंप्लीमेंट करना है किसी भी बॉडी का centre of mass निकालने के लिए, ठीक है। तो क्या होता है centre of mass? Centre of mass of a system of two particle is a point where whole is a point is a point where whole mass of the system may be considered to be acting for determining some external some external force. तो यहाँ पे भी एक्सटर्नल फोर्स इंप्लीमेंट होगी, यहाँ पे भी एक्सटर्नल, और ये वो पॉइंट होगा जहाँ पे हम कंसिडर करेंगे जहाँ जो जहाँ पे whole mass of the body suppose to be concentrated, ठीक है। तो ये आपका आर वन, ये are to और ये आर. तो इस फॉर्मूले से आप लोगों ने इसको निकालना है। तो अगर आप मान लीजिए कि अगर टोटल आपका सिस्टम में, इफ मान लीजिए कि M be the total mass of this whole system, तो that should be equal to M one plus M two, तो देयरफॉर आपका आर मिल जाएगा एम वन आर वन, ठीक है, plus M two R two upon कितना मिल जाएगा एम, ठीक। तो यहाँ से आप लोगों को मिल जाएगा, यहाँ पे आप थोड़ा सा लिख सकते हो यहाँ पे कि जो भाई आपका m into are one है, आर है, मल्टीप्लाई कर सकते हो, तो ये आ जाएगा M one R one plus M two R two. तो ये बेटा कंसेप्ट आपने याद रखना है। इसी कंसेप्ट को लेकर आगे मोशन जो है, motion of centre of mass in two particle system, in n particle system, वो हम इसी क्वेश्चन, इसी इक्वेशन को, इस इक्वेशन को अगर लेट बी फर्स्ट मानेंगे, इसको इक्वेशन को फर्स्ट मानेंगे, इस इक्वेशन को अगर हम सेकंड मानेंगे, तो इसी इक्वेशन से सेकंड क्वेश्चन जो होंगे प्रोसीडिंग क्वेश्चन होंगे। तो ये था बेटा हमारा आज का छोटा सा इंट्रोडक्शन किसके ऊपर, centre of mass क्या होता है। Thank you very much.